हर माँ बाप का यही सपना होता है कि वो अपने बच्चों को दुनिया की बेस्ट एजुकेशन दें। कुछ लोग बच्चों को पढ़ने के लिए अमेरिका, कनाडा, इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी में भेजते हैं, लेकिन आज के टाइम में हायर एजुकेशन बहुत महँगी हो चुकी है। विदेशों की तो बात ही छोड़ दें, भारत में भी मैनेजमेंट और इंजीनियरिंग संस्थानों की फीस 25 से 30 लाख के पार पहुँच चुकी है। ताज़ा सर्वे के आंकड़ों के अनुसार निजी कॉलेजेस की फीस बीते पाँच साल में औसतन 175 परसेंट महँगी हो गई है। इस महँगी शिक्षा को हासिल करने का सबसे आसान तरीका एजुकेशन लोन है। अगर आप अपनी पढ़ाई के लिए एजुकेशन लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो अगले तीन मिनट आपके लिए बड़े काम के हैं। देश में कई ऐसे बैंक हैं जो बहुत ही आसानी से और कम ब्याज पर एजुकेशन लोन मुहैया कराते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो लोन से पहले ज़रूर आपको जान लेनी चाहिए ताकि बाद में आपको कोई परेशानी ना हो। एजुकेशन लोन के लिए सबसे ज़रूरी है आपका बजट तय करना। घरेलू कोर्स के लिए लोन 50 लाख रुपए तक और अंतर्राष्ट्रीय कोर्स के लिए लोन की राशि एक करोड़ रुपए तक हो सकती है। आपको कितनी राशि की ज़रूरत है, इसके लिए संस्थान की फीस सबसे पहले आपको पता करनी है। एक बार संस्थान फाइनल होने के बाद पढ़ाई के छोटे बड़े खर्चों को भी आप जोड़ लें। एजुकेशन लोन में ट्यूशन फीस, हॉस्टल अकोमोडेशन, परीक्षा शुल्क, पुस्तकें, कंप्यूटर, एक तय सीमा तक जमा की गई कॉशन मनी, यात्रा व्यय और कोर्स के लिए ज़रूरी अन्य आवश्यक खर्चों को कवर किया जाता है। लोन की राशि की कैलकुलेशन के बाद अब ज़रूरी है कि ये देखें आपको लोन लेना कहाँ से है, लोन का इंटरेस्ट रेट क्या है और उसका टेन्योर क्या है। कई बार बैंक कोर्स और यूनिवर्सिटी के साथ साथ आपके शैक्षणिक रिकॉर्ड के आधार पर ब्याज की दर तय करते हैं। यहाँ आपका क्रेडिट स्कोर भी इस मामले में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसके अलावा आप एक दो बैंक की तुलना अवश्य कर लें, आपको सब कुछ जान लेने के बाद ही आगे बढ़ना चाहिए। लोन लेने के लिए आगे बढ़ने से पहले आपको एक ज़रूरी बात और जान लेनी चाहिए कि अगर आप समय पर लोन का भुगतान नहीं करते हैं तो बैंक आप पर कितनी पेनल्टी लगाएगा। इसके अलावा बैंक के नियम और शर्तें क्या हैं आपको ये भी पता होनी चाहिए। अगर आप समय से पहले लोन चुकाते हैं तो बैंक आपको कितना लाभ देगा या नहीं देगा, इन सभी पॉइंट्स को भी आपको ध्यान से जानने की ज़रूरत है। उसके बाद ही आपको लोन एजुकेशन के लिए अप्लाई करना है। इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखकर ही आपको ये जानने की ज़रूरत है कि एजुकेशन लोन आपको कैसे लेना है, कितना लेना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एजुकेशन लोन स्टूडेंट के नाम पर लिया जाता है। एजुकेशन लोन के लिए सह आवेदक जैसे कि माता पिता या भाई बहन की ज़रूरत होती है। वहीं आपको गारंटर की भी ज़रूरत पड़ती है। चार लाख से कम का एजुकेशनल लोन आपको बिना किसी लोन गारंटर के मिल सकता है, लेकिन लोन की राशि चार लाख रुपए से ज़्यादा होने पर थर्ड पार्टी गारंटर की ज़रूरत यहाँ पड़ती है। इतना ही नहीं, साढ़े सात लाख से ज़्यादा लोन पर कई बार बैंक कोई property, insurance policy, bank deposit को सिक्योरिटी के रूप में मांगते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि लोन से पहले ही एक लोन गारंटर ज़रूर तैयार कर लें। अब लोन के रीपेमेंट से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें जान लेते हैं। एजुकेशन लोन आमतौर पर पंद्रह सालों तक की अवधि के लिए उपलब्ध होते हैं।
जब तक कोर्स चल रहा होता है तब तक आपको कोई राशि का भुगतान नहीं करना होता। बैंक आपको पढ़ाई खत्म होने के बाद एक साल का मोरेटोरियम पीरियड देता है। मोरेटोरियम पीरियड में ईएमआई के तौर पर बैंक से ली गई राशि को नहीं चुकाना होता। बता दें कि जिस दिन से लोन सैंक्शन होता है उसी दिन से ब्याज शुरू हो जाता है। लेकिन खास बात यह है कि बैंक मोरेटोरियम पीरियड को दो साल और बढ़ा भी सकता है। बैंकों की ओर से ये सुविधा इसलिए शुरू की गई है ताकि स्टूडेंट्स पर लोन का दबाव ना बने। तो अगर आप भी अपने बच्चों के लिए हायर एजुकेशन चाहते हैं या आप अपने खुद के लिए हायर एजुकेशन चाहते हैं तो इस एजुकेशन लोन की मदद से आप अपने सपने पूरे कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए Money9.